हेलो दोस्तों, BOSSOFINDIANSHAREBAZAAR में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम एक ऐसे शेयर से रिलेटेड बातें करने वाले हैं जो कि बहुत पॉपुलर स्टॉक है, एज वेल एज उसने काफ़ी बेहतरीन रिजल्ट दिए है। और अभी आज के टाइम में जैसे कि स्टॉक मार्केट में जिस तरीके का बिहेव चल रहा है, जिस तरीके से वॉलेटिलिटी आपको दिखाई देती है, तो डिफेंसिव होना बहुत ज़रूरी है। और वो शेयर एक ऐसा शेयर है जो आपके आने वाले टाइम में बहुत बेहतरीन रिजल्ट पेश करेगा। और आपको बताना चाहता हूँ कि वर्ल्ड्स में सबसे ज़्यादा सेकंड मोस्ट ट्रैक करने वाला स्टॉक केवल वो ही स्टॉक है जिसके बारे में हम वीडियो बनाने जा रहे हैं। तो आइए उस शेयर्स की तरफ चलते हैं। बट बिफोर that मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप हमारे channel boss of Indian share बाज़ार को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ, ताकि आपको इस तरीके की बेहतरीन वीडियो मिलती रहे। तो आइए वीडियो की तरफ चलते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको उसके RETURNS प्रोफाइल दिखाना चाहता हूँ। 1 day, 1 week, 1 month, 3 month, 6 month. Okay, हर पैरामीटर में आपको पॉजिटिव साइन दिखाई देगा, हर पैरामीटर पे आपको बेहतरीन रिजल्ट दिखाई देंगे। तो जैसे कि आपके सामने है, एज आपको दिखाई दे रहा होगा कुछ ज़्यादा रिटर्न यहाँ पर नहीं दिए गए हैं, तो उसे इग्नोर करके डिफेंसिव की तरफ चलते हैं। और बताना चाहता हूँ बहुत अच्छे रिटर्न आपको पॉजिटिव मिलने वाले हैं इस स्टॉक में, क्योंकि बहुत ज़्यादा लोग इसके लिए बुलिश है। शेयर होल्डिंग पैटर्न की तरफ एक बार चल लेते हैं तो आपको बताना चाहता हूँ प्रमोटर के पास, पहले तो बताना चाहूँ majority of share holders foreign investors है। ओके, एंड प्लेजिंग की बात की जाए तो कोई भी शेयर प्लेज नहीं है। म्यूचुअल फंड लगभग 48 म्यूचुअल फंड लगभग 27.46% की हिस्सेदारी, फॉरेन इन्वेस्टर 44.89 प्रमोट, और हाईएस्ट पब्लिक होल्डिंग की LIC life insurance of India ने भी 9.143% की हिस्सेदारी इसमें ले रखी है। और इंडिविजुअल इन्वेस्टर की बात की जाए तो 7.61% की हिस्सेदारी है। तो जैसे कि प्रमोटर्स, तो यहाँ पर फॉरेन इन्वेस्टर के पास ही सबसे ज़्यादा हिस्सेदारी है 44.89, जो कि अभी रिसेंटली लगभग 1.93% की हिस्सेदारी इन्होंने बढ़ाई भी है। म्यूचुअल फंड ने अपनी हिस्सेदारी थोड़ी सी घटाई है, इंश्योरेंस कंपनी ने LIC ने थोड़ी हिस्सेदारी अपनी कम करी है, अदर DIs ने अपनी हिस्सेदारी बढ़ाई है और नॉन इंस्टीट्यूशन ने 10.34% की हिस्सेदारी इसमें बढ़ाई है। तो आइए शेयर की तरफ चलते हैं। कौन सा शेयर है मैं आपको बता देता हूँ। तो उस शेयर का नाम है ICICI bank limited. मैं आपको परफॉर्मेंस दिखाना चाहता हूँ। पहले वन डे का परफॉर्मेंस आप देख लीजिए, पॉजिटिव। ओके, 5 डेज़ का परफॉर्मेंस देख लीजिए, पॉजिटिव। 1 मंथ का परफॉर्मेंस देख लीजिए, ओके, गिरावट होती हुई आपको दिखाई दे रही है। तो आप ईयर टिल डेट देखते हैं।
कोरोना से पहले अबाउट 550 के ये स्टॉक चलता था, बट कोरोना आया तो लगभग 284 के लगभग ये शेयर आपको मिलने लग गया। और फिर अभी ICICI bank, जैसे कि आपको पता ही है कि बैंक में MORATORIUM से रिलेटेड कुछ इश्यूज चल रहे थे, ओके, उससे उसका भी एक रिजोल्यूशन गवर्नमेंट की तरफ से निकल गया है। ओके, इसलिए आज आपने देखा होगा कि बैंक्स, फाइनेंस सभी इस सेक्टर में आपको अच्छी खासी बढ़त दिखाई दी थी, अच्छी खासी जंप दिखाई दी थी। तो ये जंप आगे भी होने वाली है। और आपको बताना चाहता हूँ जहाँ पर IT, pharma और बहुत सारे सेक्टर अपने 52 वीक हाई पे चल रहे हैं। तो बैंक और फाइनेंस सेक्टर एक ऐसा सेक्टर है जहाँ पर वो 52 वीक अपने जो उनका हाई था पिछले कुछ महीनों में या साल में, वो 52 वीक हाई से काफ़ी लो चल रहे हैं। ओके, और उनमें इतनी अपॉर्चुनिटी है कि सब लोग बड़े से बड़े आपके इन्वेस्टर होते हैं, they are preferring कि आप बैंकों में के शेयर या फाइनेंस के शेयर जो बेहतरीन शेयर है उन्हें लीजिए। मैंने ऑलरेडी बहुत सारी आपको बताया रखा है कि कौन कौन से अच्छे अच्छे बैंक्स हैं, बट इसमें से अभी भी आपको बताना चाहूँ तो ICICI bank एक ऐसा बैंक है जो काफ़ी बेहतरीन बैंक है और आपको अभी काफ़ी लो वैल्यूएशन पे मिल रहा है और काफ़ी अच्छा इसका ट्रैक रिकॉर्ड भी रहा है, उसके बारे में आपको बताना चाह रहा हूँ। तो देखिए, अभी अगर पेंडेमिक से अभी भी देखा जाए तो लगभग 31.43% की इसमें जंप सीधी दिखाई दे रही है, 31% का प्रॉफिट आपको दिखाई दे रहा है। Okay, and as well as मैं मैक्सिमम की बात करता हूँ तो आपको पता होगा कि 2008 में और 2007, 8, 9 में कोई एक क्राइसिस आया था। ओके, और उस क्राइसिस में फाइनेंस और बैंक से रिलेटेड क्राइसिस था, रिसेशन आया था बहुत बड़ा और सारे बैंक मोस्टली डूब गए थे। तो यहाँ पर अगर मैं आपको बताना चाहूँ तो ये शेयर लगभग यहाँ पर दिखाता हूँ एक बार, लगभग 78% तक ये शेयर 80% कह सकते हैं कि 2008 से 2009 के बीच में ये लगभग लगभग आपको 80% ये शेयर गिर चुका था। ओके, बट गिरने के बाद क्या रिकवरी करी है उसके बारे में हम बात कर लेते हैं। तो अगर मैक्सिमम तक हम जाए तो लगभग 848% के रिटर्न्स इस कंपनी ने दिए। तो वही कंपनी हमें चुननी है जो गिरे। देखो, गिरना हर एक शेयर को है, बट गिरने के बाद उठना और कौन से शेयर उठते हैं और उठने के बाद आपको बड़े अच्छे रिजल्ट देते हैं, उस चीज़ के ऊपर डिपेंड करता है। मैक्सिमम भी रिजल्ट की बात की जाए तो 1991 में 4 रुपये का शेयर, ओके, और डिविडेंड बोनस शेयर भी दिया है इसने, तो लगभग 13,277% के रिटर्न है। तो यहाँ की तरफ आप ध्यान दीजिए कि जब सबसे बड़ा क्राइसिस आया था 2008 में तो मार्केट में सारे शेयर गिरे हुए थे, ये भी धराशायी हुए थे 80% तक, बट 80% के बाद क्या रिटर्न्स दिए ये भी तो आप देखिए ना। ओके, कोरोना है इस वजह से ये गिरे, वरना ये आपको इतने वैल्यूएशन पे मिलते ही नहीं। 800% के रिटर्न आपको पिछले 12 साल में दे गए कितने अच्छे बेहतरीन मल्टी बैगर रिटर्न है। प्लस में आपको इसने बोनस भी दिया है। ओके, डिविडेंड तो देता ही है, इस बार डिविडेंड बेशक से कम दिया हो, वो उसके बारे में भी बात करेंगे। तो आप देखिए ये शेयर जहाँ पर गिरे थे, देखो वॉलेटिलिटी बहुत अच्छी है, हर बार गिरा है ये शेयर। 2015 में भी अगर बात की जाए तो लगभग कितने परसेंट की गिरावट है, तो लगभग 38 और 40% की गिरावट है। और अभी भी देखी जाए ना तो अभी भी अगर हम मैक्सिमम से देख लेते हैं, ओके, तो लगभग 30% की गिरावट अभी भी है। और ये शेयर ऐसा शेयर है जो गिरने के बाद उठते हैं और उठते हैं तो भागते हैं और भागते हैं तो पकड़ में नहीं आते और फिर हम सोचते रहते हैं कि हम लेंगे हम लेंगे हम लेंगे। तो ऐसा मत करिए, बहुत अच्छा शेयर है, आपको जितने गिरावट पे मिल रहा है ना, बाय ऑन डिप्स करते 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 SIP इन शेयर्स में SIP करिए, आने वाले कुछ सालों में आपका पैसा बेहतरीन मल्टी बैगर बनता हुआ नजर आएगा। आज के परफॉर्मेंस की बात कर लेते हैं, देखो 24 मार्च को ओके 52 वीक लो 268 में मिल रहा था और हाई की बात करें तो 2019 में दिसंबर में 552 पे शेयर ऑफ और 52 वीक हाई से काफ़ी कम, मतलब 30 से 40% अभी भी कम। और जब भी ये भागेगा, MORATORIUM वगैरह ये सारे इश्यूज जैसे रिजल्ट इकोनॉमिक अपनी GDP सब 1-1.5 साल में जब ठीक हो जाएगी ना, तो ये आपको इतनी अच्छे RETURNS देगा। तो अभी भी आप इसमें इन्वेस्ट करके चलिए। 30% की डिलीवरी आज देखे, जैसे कि आप देख रहे हैं आज की डेट में उठाई गई है लगभग 79,79,722 करोड़ लाख ओके इसमें शेयर्स यहाँ पर उठाए गए हैं। कंपनी इंफॉर्मेशन की बात की जाए, शेयर होल्डिंग पैटर्न ऑलरेडी भी डिस्कस कर चुके हैं हम। ओके, और यहाँ पर देखिए 1 रुपये का डिविडेंड इस बार 2020 में नहीं दिया क्योंकि RBI ने कहा था कि पैसे सेव करके रखिए, ओके, किसी को डिविडेंड वगैरह मत दीजिए, तो इसलिए अभी डिविडेंड दिया। अदरवाइज देखिए डिविडेंड हमेशा अच्छा डिविडेंड 5 रुपये 5 रुपये, ओके, 2.5 का dividend as well as bonus, okay, 1:10 का बोनस इन्होंने दिया है। तो काफ़ी अच्छा इसकी history as well as multi bagger shares ये है। बैलेंस शीट की बात की जाए तो देखिए रिजर्व्स की बात की जाए तो किस तरीके से रिजर्व्स कंटिन्यूसली कंटिन्यूसली बढ़ते जा रहे हैं। और अभी अगर आप देखेंगे तो लगभग 1,12,091.29 करोड़ रुपीस के रिजर्व्स इस बैंक के पास है। तो कितने बेहतरीन रिजर्व्स हैं। ओके, एंड बोरोइंग की बात की जाए तो बोरोइंग ऑब्वियस सी बात है, बोरोइंग तो होगी, डेट में टोटल डेट तो हो गई क्योंकि इनका काम ही लेंडिंग का है, बैंक फाइनेंस इनका काम क्या है लेंडिंग का, तो इसलिए बोरोइंग होगी, तो उसे हम नेग्लिजिबल कर देते हैं। और एसेट की बात की जाए तो मैं आपको दिखा, cash and bank balance with RBI, cash and bank balance भी देख लीजिए, लगभग 35,283.96 करोड़ रुपीज़ के cash and bank balance with RBI है। ओके, एंड अगर एसेट की बात की जाए तो लगभग 10,95,250.28 करोड़ रुपीज़ के एसेट इस कंपनी के पास, ICICI bank के पास है। तो काफ़ी अच्छी बैलेंस शीट है। ओके, और नंबर 3 पे आने वाला बैंक है, काफ़ी बेहतरीन बैंक है, कोटक, HDFC और फिर इसके बाद ICICI bank का नाम लिया जाता है। डिविडेंड की बात की जाए तो देखिए डिविडेंड कितना अच्छा बेहतरीन डिविडेंड देता आया है। बोनस की बात की जाए 2017 में 1:10 का इसने बोनस दिया है। स्प्लिट की बात की जाए 14 में ओके 10 रुपीज़ का फेस वैल्यू, जो अभी 2 रुपीज़ का फेस वैल्यू के हिसाब से दिया है। राइट इशू में I don't think so कोई लाया है। तो काफ़ी अच्छा ये शेयर है। ओके, मैं आपसे को बताना चाहता हूँ कि इन शेयरों को बताने के लिए ओके बड़े बड़े मर्चेंट्स, बड़े बड़े एडवाइज़र, फाइनेंशियल एडवाइज़र आपसे पैसे लेते हैं, बट मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट बहुत अच्छा शेयर बता रहा हूँ जो कि अभी भी काफ़ी लो चल रहा है और फ्यूचर में आपको काफ़ी अच्छा रिटर्न देने वाला है। एज वेल एज मैं आपको एक चीज़ और बताना, चाइना ओके अभी QIP लेके आया था। ओके, ICICI bank और मोस्टली सभी बैंक्स लेके आए थे QIP काफ़ी। तो QIP में लगभग 0.006% का स्टेक्स किसने लिया है? People's bank of China. तो चाइना के बैंक ने ओके यहाँ पर 0.006% का स्टेक्स ICICI bank में QIP के थ्रू अभी लिया था। एज वेल एज मैं जो आपको बताना चाहता था कि world second most widely track stock in is from India. Okay, और कौन सा है? लगभग 59, देखिए यहाँ पर बताना चाहता हूँ कि as many as 59 analyst cover, मतलब वर्ल्ड के जो 59 एनालिस्ट हैं ना, जो बड़े बड़े, उन्होंने कहा है कि ICICI bank okay ऐसा बैंक है जिसमें आपको बाई करके चलना चाहिए। ओके, और बाई करने आप करके चलेंगे तो आपको फ्यूचर में काफ़ी प्रॉफिट होगा। और it is the second most widely track, तो मतलब ICICI bank second most ऐसा स्टॉक है पूरे वर्ल्ड की बात कर रहा हूँ, I am not talking about India और कुछ, कि जो कि सबसे ज़्यादा ट्रैक किया जा रहा है by whom 59 analyst around the world. Okay, इनसे बात उनके थ्रू ये ट्रैक किया जा रहा है क्योंकि उन्हें पता है कि किस तरीके का बैंक है, और इसी वजह से पीपल्स बैंक ऑफ चाइना ने लगभग 0.006% के स्टेक इसमें ली है। सब कुछ मैं आपको बता चुका हूँ। ओके, यहाँ पर ये पैटर्न छोड़ देना, बट यहाँ पर आपको अगर रिटर्न्स की बात की जाए तो अभी भी काफ़ी लो चल रहा है ये। ओके, और अगर आप चाहेंगे और ये 1-2 साल में जब ये गाड़ी ठीक हो जाएगी, ओके, हम लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टर हैं, we are not talking about 1 month, 2 month, 6 month, 1 year, I am talking about 3 months. Warren Buffett भी कहते हैं my longest holding is forever, मतलब अगर आपको मैं एक बार इन्वेस्ट करता हूँ ना तो मैं देखता नहीं हूँ कितने साल के लिए, हमेशा के लिए। अगर अच्छा शेयर है तो हमेशा के लिए, definitely it will give me some मतलब ह्यूज रिटर्न मुझे प्रोवाइड करेगा। तो इसलिए बताना चाहता हूँ, इस शेयर की तरफ नज़र रखिए, बाई ऑन डिप्स पे खरीदिए। और अभी भी आपको काफ़ी लो नज़र दिखाई दे रहा है और अभी भी काफ़ी लो पे आपको मिल रहा है, तो आप इसकी तरफ नज़र बना सकते हैं, रख सकते हैं अपने पोर्टफोलियो में। फाइनेंशियल एडवाइजर से भी आप कंसल्ट कर सकते हैं इसके बारे में। एज वेल एज अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर करिए और हमारे channel BOSSOFINDIANSHAREBAZAAR को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ, ताकि आपको इस तरीके की बेहतरीन वीडियो शेयर मार्केट से रिलेटेड मिलती रहे। Thank you so much, God bless.